जय हिंद साथियों, नमस्कार, welcome to A.J. smart Classes. कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? तो हम कर रहे थे कक्षा 10 की सामाजिक विज्ञान, उसमें जो आपकी बुक है साथियों आर्थिक विकास की समझ, उसका जो फर्स्ट लेसन है विकास, वो हमने कंप्लीट कर लिया है। और आज हम बात करेंगे उसके सेकंड अध्याय भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र की। और साथियों जो मैं करवा रहा हूँ वो क्या है मैं आपको बता दूं, जो आपका बोर्ड है राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, उसने क्या है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज तैयार की है, यानी क्वेश्चन बैंक जारी किया है और उस क्वेश्चन बैंक में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं प्रति चैप्टर, वो मैं आपको कवर करवा रहा हूं ताकि आपके एग्जाम में अच्छे नंबर आए और आपका ये पार्ट लगभग कंप्लीट हो जाए। तो पार्ट का नाम है, अभी ऊपर आया था ना, भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, तो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं। सबसे पहले वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन की बात करेंगे और उसके बाद आपको मेरे द्वारा ये PDF दे दिया जाएगा। कैसे मिलेगा, चैनल पे नए आए हैं तो मैं आपको बाद में बता दूंगा, ठीक है। अभी आपको ध्यान लगाकर वीडियो पूरा देखना है ताकि आपके एग्जाम में अच्छे नंबर आए, एक भी क्वेश्चन ना छूटे। क्योंकि सामाजिक में क्या होता है साथियों, अक्सर बच्चे इसे हल्के में ले लेते हैं और ये जो हल्का है हमें बहुत भारी पड़ता है, इसलिए हमें इसको भारी नहीं पड़वाना अपने पर, इसको कंप्लीट करते हुए चलना है। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या है, निम्न में से किस वर्ष राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम लागू किया गया? यानी किस वर्ष राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम लागू किया गया था? तो आपको याद रखना है वह सन है आपका 2005। क्या है, 2005 में जो आपका राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम है वह जारी किया गया था। याद रहेगा, ओके, याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो क्या बोल रहा है, निम्न में से कौन सी आर्थिक गतिविधियां तृतीय क्षेत्र में नहीं आती? तो आपको पता है कि जो आपका तृतीय क्षेत्र है उसमें कौन कौन सी गतिविधियां आती है, तो मैं आपको एक बार डिटेल से बता दूं। जो आपका फर्स्ट क्षेत्र है ना, उसमें तो आपकी खेती और ऐसे छोटे मोटे काम आते हैं, पशुपालन, मत्स्य पालन ऐसे। और जो आपका सेकंड क्षेत्र है उसमें आपके सारे उद्योग आते हैं, धंधे, ठीक है ना, जो आपके बड़े बड़े धंधे होते हैं, बिजनेस आते हैं, वो इसमें आते हैं। और जो आपका थर्ड है उसमें आपकी सेवाएं आती है। सेवाएं जैसे मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूँ तो वो भी क्या है, सेवा है, ठीक है। इंजीनियरिंग जो पोस्ट है वो भी सेवा है, डाकिया भी एक प्रकार की सेवा है, ठीक है ना। तो तृतीय क्षेत्र में सेवा आती है। तो देखो बैंकिंग भी क्या है, सेवा है, अध्यापन यानी पढ़ाना भी सेवा है, और परिवहन भी क्या है, सेवा है। जो मधुमक्खी पालन है ना, ये सेवा नहीं है साथियों, क्या है, मधुमक्खी पालन ना आपके फर्स्ट क्षेत्र में आता है, तो ये क्या है, ये सेवा नहीं है, तो आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा मधुमक्खी पालन, ये तृतीय क्षेत्र में नहीं आता। ओके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन क्या बोल रहा है, सवेतन छुट्टी का प्रावधान किस क्षेत्र में होता है? यानी वेतन भी मिलेगा और छुट्टी के साथ वेतन मिलेगा, मतलब जिस दिन छुट्टी हो जाएगी उसका भी वेतन मिलेगा। तो सवेतन छुट्टी का प्रावधान किस क्षेत्र में होता है? तो आपको याद रखना है सवेतन छुट्टी का प्रावधान असंगठित क्षेत्र में होता है। कौन से में? असंगठित क्षेत्र में, याद रहेगा, ओके, याद रखना है, भूलना नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहा है, औद्योगिक क्षेत्र कहा जाता है। यानी जो औद्योगिक क्षेत्र है यानी उद्योग धंधे वाला, जो मैंने अभी आपको बताया, वह किसको कहा जाता है? तो कौन से को कहा जाता है, द्वितीय क्षेत्र को कहा जाता है। लिख देंगे, यानी जो औद्योगिक वाला क्षेत्र है वो किसे कहा जाता है, द्वितीय क्षेत्र को कहा जाता है, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर पाँच क्या बोल रहा है ये देखें, अल्प बेरोजगारी प्रमुखतः कहाँ पाई जाती है, यानी जो अल्प बेरोजगारी है कहाँ पाई जाती है, तो आपको याद रखना है जो जो कृषि क्षेत्र है, जो खेती का क्षेत्र है, उसमें अल्प बेरोजगारी पाई जाती है, ठीक है, याद रहेगा, ओके, याद रखना है। इसके बाद रिक्त स्थान आते हैं हमारे, सभी प्रकार के क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं, वस्तुनिष्ठ, रिक्त स्थान, अति लघुरात्मक, लघुरात्मक, तो आपको ये वीडियो ध्यान से देखना है। क्वेश्चन नंबर छह है, प्राथमिक क्षेत्र को रिक्त स्थान क्षेत्र भी कहा जाता है। तो सेवा क्षेत्र तो नहीं कह सकते क्योंकि सेवा क्षेत्र क्या है, थर्ड को कहा जाता है, तो ये तो गलत हो जाएगा। फिर उसके बाद जो कृषि है वो हमारा एकदम राइट आंसर होगा, क्योंकि जो कृषि है वही क्या होता है, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो प्राथमिक क्षेत्र को कृषि क्षेत्र भी कहा जाता है। ओके, लिख देंगे एग्जाम में आए तो लिख देना है, छोड़ना नहीं है। संगठित क्षेत्र में वे उद्यम अथवा कार्य स्थान आते हैं जहां रोजगार की अवधि रिक्त स्थान होती है। तो संगठित क्षेत्र है तो आपको याद रखना है, संगठित क्षेत्र में क्या है, रोजगार की अवधि है ना नियमित होती है, टाइम से वेतन मिल जाता है, ठीक है। तो इसमें आप क्या लिख देंगे, नियमित, ओके, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वह है सार्वजनिक क्षेत्र में परिसंपत्तियों पर, जो सार्वजनिक क्षेत्र है उन पर परिसंपत्तियों पर किसका अधिकार होता है, यानी किनका स्वामित्व होता है, तो एकल व्यक्ति का तो नहीं हो सकता क्योंकि वह चीज सार्वजनिक है, तो किसका होगा, सरकार का होगा। तो इसमें आपका सरकार एकदम राइट आंसर हो जाएगा। तो भारत में रिक्त स्थान प्रतिशत जनसंख्या पाँच से उनतीस वर्ष आयु की है, तो कितनी है, तो आपको याद रखना है सिक्सटी परसेंट है, आपके बुक के हिसाब से सिक्सटी परसेंट एकदम राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। असंगठित क्षेत्र अधिकांश रिक्त स्थान नियंत्रण के बाहर होता है कि निजी की सरकारी, तो जो संगठित था उसमें तो हमने किसे लिया था, सरकारी को लिया था ना, तो यहाँ पर जो असंगठित है तो इसमें क्या आ जाएगा आपका निजी आ जाएगा, ठीक है। असंगठित क्षेत्र पर किनका नियंत्रण होता है, निजी का होता है, ठीक है, ओके। इसके बाद हमारे पास स्टार्ट होते हैं अति लघुरात्मक प्रश्न, यानी छोटे प्रश्न एक एक नंबर के। सेवा क्षेत्र में शामिल गतिविधियों के दो उदाहरण, तो सेवा क्षेत्र मैंने आपको बता दिया सभी प्रकार की सेवाएं आती है। एक तो आपका इसमें आ जाएगा बैंकिंग, क्या आ जाएगा, बैंकिंग आ जाएगा, और एक इसमें आ जाएगा आपका परिवहन, ठीक है, लिख देंगे बैंकिंग और परिवहन आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर हो जाएगा। ओके, प्रच्छन्न बेरोजगारी को किस अन्य नाम से जाना जाता है, तो प्रच्छन्न बेरोजगारी खेती में पाई जाती है, और इसका जो दूसरा नाम है वह है साथियों छिपी हुई बेरोजगारी। क्या है, छिपी हुई बेरोजगारी के नाम से जाना जाता है प्रच्छन्न बेरोजगारी को, याद रहेगा। और क्वेश्चन आए कि छिपी हुई बेरोजगारी क्या होती है, तो आपको याद रखना है कि जो कृषि क्षेत्र होता है ना साथियों, उसमें मान लीजिए ये कोई खेत है और इस खेत में जरूरत तो है पांच लोगों की, यानी पांच लोग काम करें तो काम आसानी से हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे पांच की तुलना में दस आदमी लगे हुए हैं, तो हमें लगता है कि दस आदमी काम कर रहे हैं, लेकिन वास्तव में साथियों पांच ही आदमियों का काम था वहां पर, पांच तो क्या है बेरोजगार है, लेकिन वह बेरोजगारी हमें दिखाई नहीं देती, इसलिए उसे छिपी हुई बेरोजगारी कहते हैं। समझ में आया? ओके ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें तो क्वेश्चन नंबर तेरह क्या बोल रहा है इसे भी देख लेते हैं। प्राथमिक क्षेत्र की कोई दो गतिविधियों के उदाहरण। तो प्राथमिक क्षेत्र में एक तो सबसे शानदार उदाहरण है कृषि, ठीक है, फिर कृषि के साथ जो कुछ भी आएगा यानी कि आपका इसमें आ जाएगा पशुपालन, पशुपालन, मत्स्य पालन, मधुमक्खी पालन, सभी इसमें आ जाएंगे, ठीक है ना साथियों, ये उदाहरण हो जाएंगे। भारत में सार्वजनिक क्षेत्र का कोई एक उदाहरण दीजिए। सार्वजनिक क्षेत्र का उदाहरण देना है जो सभी के लिए है, तो एक तो होता है डाकघर, क्या होता है डाकघर, ठीक है, और एक होता है आपका रेलवे, बोलते हैं ना सार्वजनिक संपत्ति, तो ये आ जाएगा डाकघर और रेलवे सार्वजनिक क्षेत्र के उदाहरण हो जाएंगे। एक पूछा था मैंने आपको, दो बता दिए, ठीक है, ओके। इसके बाद स्टार्ट होता है लघुरात्मक प्रश्न। तो लघुरात्मक प्रश्न क्या है इन्हें भी देख लेते हैं। सार्वजनिक व निजी क्षेत्र में अंतर स्पष्ट कीजिए। सार्वजनिक व निजी क्षेत्र में अंतर स्पष्ट करना है तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो सार्वजनिक क्षेत्र क्या होते हैं आप स्क्रीन पे देखें, जहाँ संपत्तियों का स्वामित्व सरकार का होता है और सरकार ही उनका प्रबंध करती है, सार्वजनिक क्षेत्र कहलाते हैं। क्या साथियों, जहाँ संपत्तियों का स्वामित्व सरकार का होता है और सरकार ही उनका प्रबंध करती है, सार्वजनिक क्षेत्र कहलाते हैं। और निजी की बात करें तो जहां संपत्तियों का स्वामित्व एक व्यक्तिगत अथवा कंपनियों का समूह या कंपनियों के हाथों में होता है, उन्हें क्या कहते हैं, निजी, निजी क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। तो आप इसमें ये लिख देंगे, ओके, याद रहेगा, ठीक है, याद रखना है। सार्वजनिक मतलब तो सरकार का और निजी मतलब निजी का, यानी किसी एक व्यक्ति का। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, संगठित एवं असंगठित क्षेत्र में कोई दो अंतर लिखिए। तो ये भी आप स्क्रीन पे देखें साथियों, संगठित व असंगठित क्षेत्र का। तो संगठित में तो आपको क्या लिखना है कि वह क्षेत्र जो सरकार के साथ शामिल हो और उसके नियमों का पालन करे, वह तो क्या है, संगठित क्षेत्र कहलाता है। यानी वह क्षेत्र जो सरकार के साथ शामिल भी हो और उनके नियमों का पालन भी करे तो संगठित क्षेत्र कहलाता है। और असंगठित की बात करें तो वह तो वह क्षेत्र जो सरकार के साथ शामिल नहीं हो, वह क्षेत्र जो सरकार के साथ शामिल नहीं हो और किसी भी नियम का पालन करने के करने की आवश्यकता नहीं होती, यानी सरकार के किसी भी नियम का पालन न करे तो वह क्या है आपका असंगठित क्षेत्र कहलाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या बोल रहा है सत्रह, मौसमी बेरोजगारी क्या है। तो मौसमी बेरोजगारी आप लिखेंगे कि मौसम के मौसम के अकॉर्डिंग जो बेरोजगारी होती है, यानी मौसम के कारण, मौसम बदलने के कारण जो बेरोजगारी होती है उसे क्या कहते हैं, मौसमी बेरोजगारी कहते हैं। जैसे उदाहरण से मैं आपको समझाऊं तो आप एग्जाम में लिख देना। मान लीजिए यहाँ पर कोई कोई व्यक्ति है जो क्या जो, जो क्या करता है, जो आपकी पतंग बनाता है, तो वो पतंग बनाता है, तो जैसे ही मकर संक्रांति आती है तो उसका जो धंधा है, उसका जो धंधा यानी उद्योग है वो चलने लग जाता है। लेकिन मान लीजिए मकर संक्रांति के जाने के बाद मार्च का महीना आ गया या फरवरी आ गया, तो अब पतंग कौन खरीदेगा? कोई नहीं खरीदेगा ना। तो ये जो पतंग बनाने वाले भाई साहब है ये तो बेरोजगार हो गए ना। किस कारण हुए? मौसम के कारण हुए। तो मौसमी बेरोजगारी मतलब आपके इसमें ये पतंग का भी आ जाएगा या आपके जूस का भी आ जाएगा, गन्नों के आ जाएंगे, फल सब्जियों के आ जाएंगे, सभी प्रकार के ऐसे धंधे आ जाएंगे जो मौसम के अकॉर्डिंग चलते हैं। ठीक है, तो इसे मौसमी बेरोजगारी कहते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर अठारह क्या बोल रहा है, असंगठित क्षेत्र से आप क्या समझते हैं? तो ऊपर ही मैंने आपको बता दिया था कि जिन पर सरकार का कोई अधिकार नहीं होता, सरकार के किसी भी नियम का पालन नहीं करते, वो क्या है, असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, याद रहेगा। ओके, याद रखना है। तो इतने ही क्वेश्चन इसमें दे रखे हैं, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है साथियों, तो मैंने कंप्लीट करा दिए हैं लगभग जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोर्ड द्वारा जारी क्वेश्चन बैंक में दिए गए थे। फिर इसके अलावा जो भी क्वेश्चन छूट गए या इंपॉर्टेंट है उनका मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा, जिसमें मैं अपने हाथ से लिखकर आपके लिए क्वेश्चन का PDF तैयार करूँगा। ठीक है ना साथियों, तो ये PDF आपको कैसे मिलेगा, चैनल पर नए आए तो आपको बता दूं मैं, कोई स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहे हैं वो मेरे पर्सनल नंबर है, आप चाहे तो मुझे इन नंबरों पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहां पर PDF दे दूंगा। नहीं तो साथियों आपको डिस्क्रिप्शन ओपन करना है, वहां पर आपको लिखा होगा whatsapp group में ऐड हो, उसके नीचे की लिंक पर आपको क्लिक करके डायरेक्टली whatsapp group में ऐड हो सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को subscribe कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे और whatsapp group में ऐड हो जाए ताकि आपको हमारे द्वारा जो एजुकेशन संबंधित सामग्री है उपलब्ध करवा दी जाए। ठीक है साथियों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। नेक्स्ट वीडियो जल्द आएगा, पार्ट तीन के बारे में बात करेंगे। ठीक है।